हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Australia T twenty Big Bash League के दूसरे महामुकाबला मैच में, जो खेला जाएगा six vs ren के बीच में, मतलब एस I x और आर एन के बीच में। दोस्तों आज के जो हम जानने वाले हैं कि कौन से खिलाड़ी आपके लिए जी एल में अच्छा प्रॉफिट करा सकते हैं, कौन से खिलाड़ी ट्रंप कार्ड साबित होने वाले हैं और किस खिलाड़ी को आपको लेकर चलना है, कौन से खिलाड़ी का पलड़ा भारी रहने वाला है, क्या रहने वाला है पिच रिपोर्ट, क्या रहने वाला है वेदर रिपोर्ट, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा, जिससे कि आप जी एल में एक टीम बनाकर बहुत अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं, बहुत अच्छा मुनाफा कर सकते हैं। और दोस्तों बात करेंगे हम आपको कि यहाँ पे हम आपको लाइव प्रूफ टीम भी बना कर देने वाले हैं, सभी प्लेयर का स्टेट्स भी जानने वाले हैं, जिससे कि आपका टीम बहुत ही बेहतर बनने वाला है और आप जीएल में अच्छा रैंक ला सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं किसी भी तरह का अपडेट का, तो हम आपको Telegram पे देते हैं और लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाइए, हमें Telegram पे ज्वाइन कर लीजिए। पिच रिपोर्ट, वेदर रिपोर्ट, सारा जानकारी प्लेयर के बारे में, C P C B C किसको रोटेट करना है, ये सभी जानकारी आपको वहीं पर मिलता है, तो हमें जाके ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, फाइनल टीम भी आपको वहीं पर दिया जाएगा, हमें Telegram पर जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं मैच का, तो बिग बैश का जो दूसरा मैच है जो कि एस I x और आर एन के बीच में खेला जाएगा। और यहाँ पे हम बात करते हैं कहाँ पे खेला जाएगा, तो ये दोस्तों सिडनी ग्राउंड सिडनी में मैच खेला जाएगा, जो कि आपको देखने को मिल जाएगा। सिडनी क्रिकेट क्रिकेट ग्राउंड सिडनी में ही खेला जाएगा। यहाँ का पिच का बात करें दोस्तों, तो इसका जो एवरेज स्कोर निकल के आ रहा है वो एक सौ चौंतीस निकल के आ रहा है। ठीक है दोस्तों, एक सौ चौंतीस यहाँ पर निकल के आ रहा है। और इनका जो हम देखेंगे कैसा पिच रहने वाला है, बैलेंस पिच रहने वाला है, मतलब रन बनेंगे और good for pacer, pacer wicket भी निकालेंगे, जो स्लोअर बॉलर है वो आपको विकेट निकालते हुए भी देखने को मिल जाएंगे। चलिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं हेड टू हेड का। तो दोस्तों हेड टू हेड में हम देखेंगे यहाँ पे टोटल मैच जो है वो आपको ग्यारह मैच खेले गए हैं। ठीक है, ग्यारह मैच खेले गए हैं और उसमें से आठ मैच जो है S I X, S I X ने आठ मैच जीत रखा है। और वहीं पे बात करते हैं तीन मैच, तो आर ई ने तीन मैच जीता है। मतलब यहाँ पे आप देखेंगे एस I x का जो मतलब सिक्स का जो है, इनका जो परफॉर्मेंस रहने वाला है बहुत ही तगड़ा रहने वाला है। आप यहाँ पे एक तरफा जीत सकते हैं दोस्तों। आपको रैनी के प्लेयर को कम लेना है और एस I six की तरफ ज़्यादा जाना है। इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड में देखेंगे तो एस I x जो है इनका पलड़ा भारी रहने वाला है और एरानी का थोड़ा सा कम रहने वाला है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम बात करते हैं कि विकेट कीपर के सेक्शन में आपको क्या रहने वाला है। तो यहाँ पे विकेट कीपर के सेक्शन में आपको क्विंटन डिकॉक अवेलेबल नहीं होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आपको पता ही है कि क्विंटन डिकॉक अभी अभी धाबू टी टेन खेल रहे हैं, तो वो यहाँ पे अभी धाबी खेल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, टी टेन वहाँ पे खेलते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये खिलाड़ी आपके लिए अवेलेबल नहीं होने वाले हैं इस मैच में। जे फिलिप्स अवेलेबल हो सकते हैं, अगर ये खेलते हैं तो मेरी टीम में जे फिलिप्स रखने वाले रहने वाले हैं आज के मैच में और अच्छा ये परफॉर्मेंस करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, जे क्लर्क देखिए ये खिलाड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इनका डोमेस्टिक अगर देखेंगे आप तो डोमेस्टिक में आपको पता चलेगा कि इनका परफॉर्मेंस जो है वो लाजवाब परफॉर्मेंस रहता है। जे क्लर्क को आपको इग्नोर नहीं करना है, अगर ये अगर प्लेइंग इलेवन में रहते हैं तो आप बिल्कुल इसके साथ जा सकते हैं। ये खिलाड़ी मोस्ट होने वाले हैं, इसे अपने टीम में जरूर जगह दीजिएगा, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं। बैट्समैन बात करते हैं तो अगर स्टीव स्मिथ, स्टीव स्मिथ अगर खेलते हैं दोस्तों तो आप अपने टीम में लेकर चल सकते हैं। ये आपको ओपनर, ओपनर के तौर पर देखने को मिल जाएंगे, ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं ये खिलाड़ी। और जे विंस बहुत ही ताबड़तोड़ खिलाड़ी खेलते हैं दोस्तों, ये पहले राउंड पर या फिर दूसरे राउंड पर आएंगे और ताबड़तोड़ खेलेंगे, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा, ये खिलाड़ी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। एरन फिंच अगर खेलते हैं तो आप इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। मिचेल मार्श आपको आज वाले मैच में अवेलेबल नहीं होने वाले हैं, तो इसे आप ड्रॉप करके चल सकते हैं।
और दोस्तों हम बात करते हैं जे कॉक्स, ये भी अबू धाबी खेल रहे थे लेकिन अभी लग रहा है कि वहाँ पे अनअवेलेबल है, तो यहाँ पे आ गए हैं। इसमें आपको देखने को मिल जाएगा बिग बैश के लीग में, तो आप इसके साथ जा सकते हैं। बहुत ही तगड़ा खिलाड़ी है, इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं। यहीं पे हम आपको बता दें कोई पंटर खिलाड़ी है तो वो आपको देखने को मिल जाएगा डी हगस। ये खिलाड़ी जो है बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी है, डोमेस्टिक में अगर इनका परफॉर्मेंस देखेंगे तो बहुत ही तगड़ा रहा है, तो ये खिलाड़ी अपने टीम में तो लेकर चल सकते हैं। ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। बैट्समैन में थोड़ा सा आपको कम लेकर चलना है, तीन चार बैट्समैन लेकर चलना है और यहाँ पे एक विकेट कीपर लेके चलना है और यहाँ पे चार कम से कम आप ऑलराउंडर लेके चल सकते हैं और दो से तीन बॉलर लेके चल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम बात करते हैं ऑलराउंडर में, तो ऑलराउंडर में देखिए ऑलराउंडर में क्या करना है, एम हेनरिक बहुत ही खतरनाक बैट्समैन है दोस्तों, ऑलराउंडर है, इसे अपने टीम में जरूर लेके चल सकते हैं। ये राइट हैंड बैट्समैन भी है और right arm faster ball faster medium bowler भी है, मतलब बहुत तगड़ा इनका परफॉर्मेंस रहने वाला है आज के मैच में भी। आप इसे अपने टीम में जरूर लेके चल सकते हैं, आप इसे कैप्टन के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खिलाड़ी बहुत ही खतरनाक साबित होने वाले हैं, ये खिलाड़ी आपकी टीम में तो होने ही चाहिए। एन मेडिसन, ये भी खिलाड़ी बहुत अच्छा है, इनका अगर आप देखेंगे डोमेस्टिक में तो इनका डोमेस्टिक में जो परफॉर्मेंस रहा है दोस्तों बहुत ही खतरनाक, ताबड़तोड़ खिलाड़ी, इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। इसे आप सीबीसी के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत अच्छा आपके लिए दोनों होने वाले हैं, तो इसे अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हालांकि यहाँ पे पता है आपको कि रैनी का जो टीम है वो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं करता है, लेकिन इनके जो कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं, तीन चार खिलाड़ी जिसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, उसे अपने टीम में तो रखना ही पड़ेगा। तो ये खिलाड़ी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं। ये दोनों खिलाड़ी आपकी टीम में होने ही चाहिए। डब्ल्यू साथरलैंड, ये भी खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इनका भी डोमेस्टिक बहुत ताबड़तोड़ रहा है, आप इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं, ये खिलाड़ी अच्छा है। टी करण, टी करण को तो सभी जानते हैं दोस्तों, इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं, ये खिलाड़ी भी अच्छे हैं। एच कैरिया भी आपको अपने टीम में लेकर चलना है, उसके अलावा ये सब खिलाड़ी को आप ड्रॉप करके चल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे आप ऑल्टरनेट में जितना लेके जाएंगे ज़्यादा अच्छा होने वाला है, क्योंकि बैटिंग और यहाँ पे फिर बॉलिंग दोनों मिलने वाला है और दोनों में से किसी अगर बीस रन भी बनाते हैं तो फिर भी आपको तीस पॉइंट आराम से दे देंगे, जो कि डीटी लग सकता है। वहीं बात करते हैं दोस्तों, अगर एक विकेट भी लेते हैं तो फिर आपको यहाँ पे उनतीस पॉइंट देखने को मिल जाएगा, सैंतीस पॉइंट तक भी आपको यहाँ पर दे सकते हैं एक विकेट लेकर, अगर एक मैडन ओवर निकाल लिए तो, तो बहुत ही अच्छा आपके लिए डीटी लगा, लगा सकते हैं। तो ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, ऐसे अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं। चलिए बात करते हैं बॉलर में, तो बॉलर में अगर सैन बॉटेड अगर खेलते हैं तो इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं। एडम जंपा को अपने टीम में जरूर लेकर चल सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर एडम जंपा, अगर रैनी पहले अगर यहाँ पे सिक्स सिक्स पहले बैटिंग करती है तो आप एडम जंपा को लेकर चल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, एडम जंपा को लेकर चल सकते हैं, वरना आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। के रिचर्डसन को आपको ड्रॉप करके चलना है आज के मैच में। और डी यहाँ पे देखिए बी डोरेंस, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसे अपने टीम में लेकर चलेंगे। और मुजीबुर रहमान, इसे अपने टीम में लेकर चलेंगे। ये दोनों खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। और वैसे सभी खिलाड़ी को आपको ड्रॉप करके चलना है। जब फाइनल टीम आपको लाइन से समय दिया जाएगा तो हम आपको वहाँ पर बता देंगे किस खिलाड़ी को आपको इंपॉर्टेंट होने वाले और किसी के आपको लेकर चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको इस तरह से देखने को मिल जाएगा, जो कि नेथन लॉन आपको यहाँ पे इस मैच में अनेबल देखने को मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए बात करते हैं कि आप किसे कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं जे कलर का, ये अवेलेबल होते हैं तो आप इसे सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। बैट्समैन में देखेंगे तो बैट्समैन हम जो सबको आपको सबसे पहला सजेस्ट करेंगे वो करेंगे जे विंस। आप इसके साथ जा सकते हैं सीबीसी के तौर पर, बहुत खतरनाक खिलाड़ी है, ताबड़तोड़ खेलते हैं, आप इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं। और यहाँ पे हम बात करते हैं और किसी के साथ नहीं जाना है, अगर जाना चाहते हैं तो फिर एस टी स्मिथ को वीसी के तौर पर जा सकते हैं, कैप्टन के तौर पर नहीं जाइएगा, वीसी के तौर पर जाइएगा, ठीक है दोस्तों। एम हैंड ये खिलाड़ी, ये खिलाड़ी, ये दोनों खिलाड़ी में से आप जिसको भी चाहे सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों इंपॉर्टेंट है। आप दोनों में से किसी को सीबीसी, इसे सीबीसी या फिर आप इसे बीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, सीबीसी या फिर बीसी या फिर सी के इस्तेमाल तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं दोस्तों। दोनों खिलाड़ी ताबड़तोड़ खेलते हैं। बॉलर में तो बॉलर में देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम सजेस्ट करने वाले हैं यहाँ पे बी डोरेस, ये खिलाड़ी को आप सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इसे अपनी टीम में जगह दे सकते हैं और इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आपको टीम किस तरह से बनाना है। तो यहाँ पे हम टीम देखेंगे, टीम वन हमने बना के रखा हुआ है। इसमें अगर आप देखेंगे टीम वन में तो यहाँ पे हम जे फिलिप्स को लेकर चले हैं, बैटर में देखेंगे एस टी स्मिथ है और जे विंस है और जे कॉक्स है, ठीक है दोस्तों। ऑलराउंडर में देखेंगे एम हैंडिक है, एन मैरिसन है और टी करम और डब्ल्यू साथरलैंड है। बॉलर में देखेंगे एडम जंपा है, एडम जंपा का तो चाहते हो आप ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन सिचुएशन के अनुसार आपको ड्रॉप करना है, ठीक है दोस्तों। बी डोरिस है और मुजीबुर रहमान है, हमने इसे पंटर के तौर पर इस्तेमाल किया है। अब यहाँ पे कैप्टन देखेंगे तो कैप्टन हमने यहाँ पे जेविंस को बना के रखा हुआ है और ऑलराउंडर में देखेंगे वाइस कैप्टन हमने बना के रखा है एन मरेसन को। तो ये खिलाड़ी आपको एन मरेसिन भी बहुत अच्छे खिलाड़ी है, आप इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं। और यहाँ पे अगर रोटेट करना है आपको कैप्टन किसको कर सकते हैं तो यहाँ पे आप रोटेट कर सकते हैं, इनके साथ आ सकते हैं जे कॉक्स के साथ। ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है, इनका भी अगर देखेंगे टी टेन में अबू धाबी में अभी जो हालांकि खेल कर आए हैं, ताबड़तोड़ खेलते हुए नजर आते हुए आपको देखने को मिल जाएंगे, ये खेलते हुए आए हैं। और यहाँ पर अगर खेलते हैं तो आप इसे कैप्टन के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी जगह देखेंगे आप बीसी के तौर पर किसे इस्तेमाल कर सकते हैं तो टीम करम को भी आप डी करम के साथ जा सकते हैं, इसे आप लेकर चल सकते हैं। ये खिलाड़ी भी इंपॉर्टेंट होने वाले, इसे अपनी टीम में लेकर चल सकते हैं और सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर एम हैंडी की तरफ जा सकते हैं। ये खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप इसे सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और किसी भी तरह का अपडेट होगा फाइनल टीम वो आपको Telegram पे देंगे, तो हमें Telegram पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।